हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं चैनल AMEEN INFO। इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं expected Delhi University post graduate admission date 2021। आप में से काफ़ी बच्चे इस वक्त थर्ड ईयर में होंगे और इसके बाद अपनी मास्टर्स करना चाहेंगे, चाहे वो डीयू से करना चाहें, डीयू रेगुलर से, एसओएल से या फिर एनसीवेब से। तो आप लोग काफ़ी इंटरेस्टेड हो गए जानने के लिए कि क्या जो मास्टर्स के फॉर्म हैं वो डीयू के कब निकल सकते हैं। तो इसके ऊपर थोड़ी हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहली चीज़ दोस्तों, यहाँ पर एक चीज़ आपको समझनी है जो कि मैं हमेशा बताता आया हूँ जब भी मैं पीजी की वीडियो बनाता हूँ। एसओएल, एनसीवेब या रेगुलर, तीनों में अगर आपको किसी भी ब्रांच में एडमिशन लेना है तो उसके लिए आपको एक ही एडमिशन फॉर्म फिल करना पड़ता है, जो कि D U dot A C dot in official website पर जाकर आपको फिलअप करना पड़ता है, जिसकी साढ़े सात सौ रुपये अप्रॉक्स फीस होती है और रिजर्व कैटेगरी के लिए अप्रॉक्स साढ़े तीन सौ रुपये की फ़ीस होती है पर कोर्स की। यानी कि सपोज़ करिए अगर आप दो कोर्सेज़ के लिए अप्लाई करना चाहते हो, लाइक एक तरफ आप बीएड के लिए भी अप्लाई कर रहे हो, दूसरी तरफ आप MA political science या एमए इंग्लिश या एमए हिस्ट्री के लिए भी अप्लाई कर रहे हो, तो दोनों की अलग-अलग फ़ीस जाएगी, ठीक है। लेकिन फॉर्म एक ही होता है। एक फॉर्म आप एक बार रजिस्ट्रेशन करोगे, उसमें अप्लाई पे जाकर पहले अपना जो भी आप कोर्स अप्लाई कर रहे हो वो कर दोगे, फिर उसी आईडी और पासवर्ड के थ्रू लॉगिन करके आप सेकेंड कोर्स के लिए अप्लाई कर सकते हो, बट फीस अलग-अलग दोनों कोर्सेज की लगती है, ठीक है। और फॉर्म सबका सेम ही होता है, क्योंकि एसओएल के बच्चे हर बार ये कन्फ्यूज़न में रहते हैं कि यार मैं तो अपने एग्ज़ाम पे फोकस कर रहा हूँ या कर रही हूँ, तो मेरे फॉर्म कब निकलेंगे। तो आप लोग बेहतर है कि अपने एग्ज़ाम के साथ-साथ थोड़ा वेबसाइट भी चेक करते रहें, जब भी आपके फॉर्म निकलेंगे आपको वो फिल करने होंगे। और इस चैनल पर आपको बताया जाएगा कि कब आपके फॉर्म निकल रहे हैं, कैसे फॉर्म फिल करना है। अब जो मेन हमारा पर्पस है इस वीडियो का वो ये है कि आपके फॉर्म कब निकल सकते हैं। देखिए, Delhi University का हर साल का ये ट्रेंड है कि जो एडमिशन फॉर्म है वो एक साथ निकलते हैं, यूजी के और पीजी के। थोड़ा तीन चार दिन आगे पीछे हो जाता है, कई बार मास्टर्स के फॉर्म तीन चार दिन लेट निकलते हैं, बट अप्रॉक्स ये आप कह सकते हो कि फॉर्म एक साथ ही निकलते हैं। और अभी करंट का हम सिचुएशन देखें तो अभी ना तो क्लास ट्वेल्व के बोर्ड एग्ज़ाम ठीक से हुए हैं और वहीं यूनिवर्सिटी के खुद के जो फाइनल ईयर के एग्ज़ाम है वो भी नहीं हुए हैं, वो भी जून में होंगे। तो इस चीज़ को अगर हम ध्यान में रखें तो क्या आपके एडमिशन फॉर्म डिले हो सकते हैं? अगर हम लास्ट ईयर देखें, लास्ट ईयर आपके यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम फाइनल ईयर के अगस्त में हुए थे, बट फॉर्म आपके अगस्त से पहले निकल चुके थे। तो क्या इस बार फॉर्म निकल सकते हैं जल्दी? मेरा पर्सनली ये मानना है कि इस बार आपके एडमिशन फॉर्म डिले होंगे, क्योंकि लास्ट ईयर क्या होता जब फॉर्म निकले थे उस टाइम पर आपके क्लास ट्वेल्व के बोर्ड एग्ज़ाम कंडक्ट हो रहे थे। हालाँकि क्लास ट्वेल्व के बोर्ड एग्ज़ाम और पीजी से कोई लेना देना नहीं है, because PG के लिए आप यूजी डिग्री आपकी रिक्वायर्ड होती है, बट स्टिल इस बार जो है क्लास ट्वेल्व के बोर्ड एग्ज़ाम भी नहीं हुए हैं, तो एडमिशन फॉर्म थोड़ा डिले होंगे। और डिले होने का मतलब है आपके जो फॉर्म है मोस्ट प्रोबेबली जुलाई या अगस्त में निकल सकते हैं Delhi University के।
इस बार जून में फॉर्म निकलना काफ़ी मुश्किल लग रहा है, फिर भी अगर निकलते हैं तो मैं आपको बताऊंगा। बट जो एक्सपेक्टेड डेट जो मेरे अकॉर्डिंग लग रही है वो जुलाई या अगस्त में आपके फॉर्म निकल सकते हैं Pg कोर्सेज़ के। चाहे वो आप LLB करना चाहते हो, because LLB bachelor degree है बट Pg लेवल पर ही आती है। आप LLB करना चाहते हो, बीएड करना चाहते हो या MA, MSc या Mcom करना चाहते हो, तो DU से अगर आप करना चाहते हो तो उसके एक्सपेक्टेड डेट फ़िलहाल लग रही है जुलाई की। और एंट्रेंस आपका जब फॉर्म निकलता है उससे एक मंथ के बाद एंट्रेंस होता है, फिर आफ्टर वन वीक उसका रिजल्ट आता है, फिर देन आफ्टर वन वीक आपका जो भी एडमिशन प्रोसीजर, काउंसलिंग प्रोसीजर होता है वो स्टार्ट होता है। तो ये सब कुछ प्रोसीजर चल रहा होगा और बस यही मैं आज की इस वीडियो में आपको बताने आया था। आई होप आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी हो तो वीडियो को शेयर करिएगा। Thank you.